ये तो हेमंत सरकार नहीं, ये हिटलर सरकार है। और हिटलर का धौंस दिखाते हुए परीक्षार्थी को जो है कि बार बार दबाया जा रहा है। और यहाँ कद्दू मूली झालमुड़ी की दर पर यहाँ इंस्टाग्राम का ये ग्रुप से नंबर निकाल निकाल करके फोन कर करके क्वेश्चन बेचा गया है। इतना तक कहा गया है कि अभी सर्टिफिकेट जमा करिए, क्वेश्चन मिलेगा तब पैसा लेंगे दो लाख। जो CBI टीम से जांच नहीं करा सकती है तो कोई जरूरत नहीं है यहाँ स्कूल कॉलेज का, सब स्कूल कॉलेज जितना शिक्षण संस्थान बंद कर दिया जाए। यहाँ जंगल झाड़ में रहेंगे यहाँ के आदिवासी मूलवासी, बांदर भालू के साथ खेलेंगे, हाथी का भी आक्रमण हो ही गया है, आंदोलन किया जा रहा है। तो इस नवनिर्माण आंदोलन का महत्वपूर्ण है कि जेपीएससी और JSSC कचरा को भी साफ किया जाए। बहुत बड़ा भ्रष्टाचार का अड्डा और कचरा का डब्बा बन गया है।
तो CBI से क्यों जाँच?
में जो भी लड़का गड़बड़ी करता है या एग्जाम में पकड़ाया जाता है तो उसको जो है दस साल JSSC एग्जाम नहीं बैठने देंगे। आज सरकार कहाँ सोई हुई है? बोलती है कि पाँच साल जेल में हम उसको रख देंगे, जेल के अंदर घुसा देंगे। आज सरकार कहाँ सोई हुई है? कहीं।
झारखंड में किसी भी वैकेंसी को लेकर अगर परीक्षा आयोजित की जाती है, परीक्षा के दिन से ही उस पर सवाल उठने लगता है। लिहाजा JSSC हो या जेपीएससी, हर कोई सवाल के घेरे में रहता है और सवालों का जो लिस्ट है वो बच्चों के पास रहता है, अभ्यर्थियों के पास रहता है और जवाब इसका किसी के पास नहीं रहता है। हाल फिलहाल में मामला गर्म हुआ है नगर पालिका का जो एग्ज़ाम था उसको लेकर। हमारे साथ छात्र नेता लोग हैं, इन्हीं से बात कर लेते हैं, क्या आपत्ति है उसमें? तो छात्रों पे एफआईआर हुआ है, सिर्फ उसकी वजह से आप लोग नाराज है या और कोई?
नहीं नहीं, वजह कई है सर। चूँकि जब हम लोग पिछला आंदोलन कर रहे थे और हम लोग कई सभा और कोई कैमरा के सामने हम लोग लगातार चीख चीख करके कह रहे थे कि जब तक ठोस स्पष्ट नियोजन नीति लागू नहीं होगा तब तक सही से नियुक्ति नहीं दिया जा सकता है।
नियोजन नीति तो है अभी ओपन फॉर ऑल है, तो यही
ओपन फॉर ऑल है तो स्पष्ट तो है नहीं कि झारखंड के लिए हो, लेकिन आज देखिए सामने है, हम कम शब्दों में बताएंगे जो परीक्षा JSSC के माध्यम से जो संचालित किया जा रहा है, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग बोर्ड के माध्यम से अभी जो कनीय अभियंता का जो परीक्षा हुआ था, जो पिछला 27 जुलाई को एक आवेदन दिया था कार्मिक विभाग को कि शुद्ध रूप से टीसीएस का आधिकारिक सेंटर आयोन डिजिटल सेंटर से ही परीक्षा हो, पिछला बार हुआ भी था। इस बार उसका अवहेलना करते हुए dummy candidate non ION digital centre पे लिया गया, जिसका जो 28 सितंबर को हुआ था, जो शिवा इन्फोटेक्स रांची बूटी पे जो है, और उस 28 तारीख के बाद एक सप्ताह बाद चार परीक्षा दिवस के बाद जो है कि अपरिहार्य कारण बता करके उसको रद्द कर दिया गया। अब बताइए, जान ठोस जानकारी लेने का अधिकार नहीं है छात्र को। दूसरी बात, अगर हम बात करें लैब असिस्टेंट टेक्नीशियन का, जिसका रिजल्ट आया, रिजल्ट आने के बाद पता चलता है कि पांच डमी सेंटर से सिर्फ पैंतीस परसेंट से ज़्यादा क्रमवार रिजल्ट है।
साथ ही साथ उस पर जो है कि बिना रिस्पांस की जारी किए ही आंसर की जारी कर दिया गया और परीक्षा फल जारी कर दिया गया, जिसमें छात्र का दावा है कि 95 परसेंट से ज़्यादा हमारे पास लगातार कॉल मैसेज आ रहा है कि 95 परसेंट से ज़्यादा बनाए हैं लेकिन उनका रिजल्ट नहीं है, लेकिन कहीं कहीं चैलेंज इसलिए नहीं कर पा रहा है क्योंकि उसके हाथ पे रिस्पॉन्स की नहीं है। ऑफलाइन होता तो कार्बन कॉपी के आधार पर कर सकता था, लेकिन ऑनलाइन है, रिस्पॉन्स की नहीं है, आयोग दिया नहीं है, जिसकी वजह से जो है कि छात्र परेशान है, हताश है, निराश है। उसके बाद अगर हम बात करें नगर पालिका संवर्ग सेवा संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा जो 29 तारीख को हुआ, 30 तारीख को हुआ, वो तो हदे पार हो गया दादा। क्या कहे, रांची का अगर संत पॉल कॉलेज की बात करें तो उसका सेंटर सुप्रिटेंडेंट ने अपने आँखों से देखा है कि परीक्षा सेंटर पहुँचने से पहले ही लिफाफा खुल चुका था, ओएमआर सीट का भी और क्वेश्चन बुकलेट का भी। और कोई ऐसा क्वेश्चन बुकलेट थे जिसका सीरियल नंबर नहीं था, कोई ऐसा क्वेश्चन बुकलेट था जिसका सीरियल नंबर पेंसिल से, पेन से, मार्कर से लिखा हुआ था। यह यह इससे गोपनीयता भंग है और इससे स्पष्ट इशारा होता है कि क्वेश्चन लीक हुआ है। इसके अलावा हम जमशेदपुर में भी यही हाल है। अगर हम एक धनबाद पुटकी का डीएवी अलकुसा की बात करें तो वहाँ हद पार हो गया। वहाँ की एक परीक्षा केंद्र का बात करें कमरा का, तो वहाँ के सभी छात्रों का, कई ऐसे छात्र जो एब्सेंट थे उसका ओएमआर नहीं था, एब्सेंट है और ओएमआर नहीं है, मतलब कहीं बाहर बैठा के दे, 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 दिला रहा होगा। और कोई ऐसे स्टूडेंट वहाँ मौजूद थे और उसका ओएमआर नहीं था, हेर फेर हो गया। और जब इसका सवाल पूछे शांतिपूर्ण तरीके से और वहाँ के क्षेत्र के डीएससी महोदय को सूचना पहुँचा तो उन्होंने आए, यही लोग से धमकी दिया गया, हड़काया गया, डेबर कर देने का बा, बात कहा गया और तो पर भी उसके बाद छात्रों को अलग से बंधक बनाया गया। उसमें से दादा पाँच महिला अभ्यर्थी थी, जिसमें दो महिला अभ्यर्थी का छोटे-छोटे बच्चे थे और छोटे बच्चे को सुबह साढ़े आठ बजे से सात बजे तक अलग रखा गया और उन्होंने कोई परीक्षा को बाधित नहीं किया है, अपना सवाल खड़ा किया था, उस सबों को एफआईआर दर्ज कर, कर दिया गया। ये धौंस है आयोग का और यहाँ की सरकार का। ये तो हेमंत सरकार नहीं, ये हिटलर सरकार है। और हिटलर का धौंस दिखाते हुए परीक्षार्थी को जो है कि बार बार दबाया जा रहा है।
JSSC तो कह रही है कि वो बच्चे एग्ज़ाम नहीं देना चाह रहे थे, इसलिए उनको एग्ज़ाम तक अंदर ही रखा गया कि बाहर हंगामा ना हो। दूसरा बात कर रहे हैं कि भाई अफवाह फैलाया है ना, कोई कोई तो ठोस सबूत नहीं है, कुछ नहीं है, फिर भी बोल रहे हैं। उसके बाद
ये कौन तय करेगा ठोस सबूत है कि नहीं? स्वतंत्र जांच एजेंसी CBI से कराया जाए तब तय होगा दूध का दूध और पानी का पानी।
JSSC तो बोल रहे हैं हम इंटरनल जांच
इसीलिए हम तो कहेंगे मानव अधिकार को संज्ञान लेना चाहिए जो 16 अभ्यर्थी के साथ अन्याय हुआ है, और हम लोग अन्याय नहीं होने देंगे।
है फाइनली कि ये जो तीनों एग्ज़ाम का आप बता रहे हैं, ये तीनों एग्ज़ाम रद्द हो या एग्ज़ाम चलता रहे, CBI जांच हो जाए।
हम स्पष्ट रूप से चाहते हैं झारखंडी आदिवासी मूलवासी पीड़ित छात्र जो बंद कमरे में आठ बाई आठ कमरे में जो पढ़ाई कर रहे हैं उसका एक सपना है, उसका सपना को पूरा कर देने के लिए कम से कम शुद्ध रूप से स्पष्ट रूप से पारदर्शी पारदर्शिता से परीक्षा हो। लेकिन जो सामने आ रहा है मामला, चाहे पेपर लीक पेपर का, क्वेश्चन का, क्वेश्चन बुकलेट का, ओएमआर का, इससे यही स्पष्ट होता है कि गड़बड़ी है। इसका हम लोग CBI से जांच की मांग करते हैं।
ये तो कोई भी कहेगा कि पेपर लीक हुआ, इसका क्या उदाहरण है? ये तो सर शंका जाहिर कर रहे हैं ना कि मान लीजिए सीरियल ऑर्डर से पास हो गया।
सुनिए, हम लोग भी इतना आंदोलन कर रहे हैं तो फालतू का नहीं कर रहे हैं महोदय, हमारे पास भी रिपोर्ट आता है। हम लोग का भी टीम जो है कि पढ़े लिखे लोगों का टीम है, ऑलरेडी टीम का इतना हम लोग का जांच रहता है ना। हम बता रहे हैं ना, क्वेश्चन लीक हुआ है और यहाँ कद्दू मूली झालमुड़ी की दर पर यहाँ इंस्टाग्राम का ये ग्रुप से नंबर निकाल निकाल करके फोन कर करके क्वेश्चन बेचा गया है। इतना तक कहा गया है कि अभी सर्टिफिकेट जमा करिए, क्वेश्चन मिलेगा तब पैसा लेंगे दो लाख, फाइनल सिलेक्शन होगा तब पंद्रह लाख बीस लाख रुपया लेंगे। ये इन्फॉर्मेशन हम लोग के पास आता है। हम लोग कोई हवा हवाई बात नहीं करते हैं। हम लोग का भी इतना इतना बड़ा टीम है।
छात्र कभी इसका
अगर यहाँ की सरकार CBI से जो CBI टीम से जांच नहीं करा सकती है तो कोई जरूरत नहीं है यहाँ स्कूल कॉलेज का, सब स्कूल कॉलेज जितना शिक्षण संस्थान बंद कर दिया जाए। यहाँ जंगल झाड़ में रहेंगे यहाँ के आदिवासी मूलवासी, बांदर भालू के साथ खेलेंगे, हाथी का भी आक्रमण हो ही गया है, हाथी के साथ रहेंगे, जान माल का खतरा हो जाएगा, सब बर्बाद हो जाएंगे। लेकिन राज्य बना है, JSSC का गठन हुआ है, जेपीएससी का गठन हुआ है, राज्य में अलग राज्य का सपना अगर दिखाया जाता है, नवनिर्माण आंदोलन का लड़ाई आंदोलन आंदोलन किया जा रहा है, तो इस नवनिर्माण आंदोलन का महत्वपूर्ण है कि जेपीएससी और JSSC कचरा को भी साफ किया जाए। बहुत बड़ा भ्रष्टाचार का अड्डा और कचरा का डब्बा बन गया है।
तो CBI से क्यों जांच? ठीक है, क्यों CBI जांच? बोले सरकार तो अपने स्तर से भी करा सकती है।
CBI जांच इसलिए कि पूरा परफेक्ट जो है, जैसे कि सोलह अभ्यर्थी के बंधक और प्लस में कि एग्जाम हॉल में सील पेपर, कोई भी एग्जाम हॉल में आवा जो भी पेपर आवा है तो सील पैक रहा है और वहाँ ऑलरेडी खुलल है। और बहुत सारा अभ्यर्थी भी बतलथिन कि उस जो है क्वेश्चन पेपर जेरोक्स शायद है वो भी है और मार्कर से भी सीरियल नंबर लिखल जा रहा तो कहीं ना कहीं ये धांधली बहुत बड़ा है। और सरकार के CBI जांच इसलिए बोले है कि अगले बार जेई का जे अभियंता कनी अभियंता के एग्जाम भेल रहे ओहो वाला में धांधली रहे, बड़ा मछली छोटा मछली कहाँ पकड़लथिन, छोटा मछली पकड़े कहाँ जेल भेलै। सरकार जो है एक करोड़ के जुर्माना लगेले है कि अगर जो भी धांधली करा है एक करोड़ के हम जुर्माना लगेबे, तो जुर्माना कहाँ गेले। बोल है कि सरकार अगर जो भी अगर एग्जाम सेंटर में जो भी लड़का गड़बड़ी करता है या एग्जाम में पकड़ाया जाता है तो उसको जो है दस साल जैसे एग्जाम नहीं बैठने देंगे। आज सरकार कहाँ सोई हुई है, बोलती है कि पाँच साल जेल में हम उसको रख देंगे, जेल के अंदर घुसा देंगे। आज सरकार कहाँ सोई हुई है? कहीं ना कहीं ये गरीब किसान के बेटा की ये जो है जुल्म ऐसा शोषित और पीड़ित हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि CBI जांच होना चाहिए, तब जो है बड़े बड़े अधिकारी के साथ साथ मुख्यमंत्री का भी पता चले कि CBI जांच में क्या होता है और कौन सा है ऐसा चोर है जो प्रत्येक एग्जाम में ऐसा धांधली हो रहा है। ऐसा धांधली हम लोग नहीं चलने देंगे।
नहीं चलने देंगे।
तो आप लोग उस दिन जो राजभवन मार्च कीजिएगा, उसमें छात्रों की संख्या कितनी रहेगी? क्या वो बता देगा कि ये मांग आपके सिर्फ स्टूडेंट यूनियन की नहीं है, पूरे राज्य के छात्रों की मांग?
नहीं नहीं, देखिए, पूरे राज्य के गरीब गुरबा छात्र तो आ नहीं सकते हैं, लेकिन फिर भी जो आने में समर्थ हैं, लगभग दस हजार की संख्या में हम लोग जिस तरह से मुख्यमंत्री आवास को घेरे थे उस तरह से जाकर के राजभवन के समक्ष, महामहिम राज्यपाल के समक्ष हम लोग दिखाएंगे कि देखिए महोदय, हम लोग किस तरह से पीड़ित हैं, किस तरह से मार्कर से लिख करके जेरोक्स कराया गया पहले पेपर को। आप पूछ रहे थे ना कि क्या सबूत है अभ्यर्थियों के पास, तो JSSC ने कहीं भी इसका उल्लेख नहीं किया अपने सफाई में कि वो मार्कर से लिखा हुआ क्वेश्चन पेपर कैसे आ गया। JSSC ने क्यों नहीं इसका एक भी दिया? अलकुसा में जब छात्रों ने आवाज उठाया तो उनको बंद करके क्यों रखा गया? उनकी आवाज को बाहर क्यों नहीं आने दिया गया? क्या गलती थी उनकी? एक पेपर के एग्जाम के बाद उनको निकलने क्यों नहीं दिया गया?
शुक्रिया। तो देख लीजिए, छात्रों का ये डिमांड है कि लगातार जो इतनी परीक्षाएं हुई हैं या रिजल्ट प्रकाशित हुआ है, कह रहे हैं कि उसमें अनियमितता है और इसकी जांच CBI से होनी चाहिए। राज्य सरकार की एजेंसी पे इनको भरोसा नहीं है। कह रहे JSSC हो या जेपीएससी, ये सब कचरा फैला के रखी है, इसलिए निष्पक्ष जांच होना चाहिए। साथ ही इनका जो पुराना डिमांड है कि साठ चालीस नहीं चलतो, वो तो अपने जगह पर कायम है ही। अब तीन तारीख को राजभवन में ये प्रदर्शन करेंगे, राज्यपाल से मांग करेंगे कि CBI जांच कराई जाए पूरे मामले की। उसी दिन देखना होगा कि इस न्याय मार्च में छात्रों को कितना न्याय मिल पाता है। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe.